हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे ऑटोकॉइड्स। ये pharmacology से है, तो आज हम पढ़ेंगे autacoids। तो autacoids क्या होते हैं, इनको सेल्फ हीलिंग सब्सटेंस भी बोलते हैं। तो इनमें सबसे पहले हम देखेंगे ये होते हैं अमीन autacoids होते हैं, लिपिड डिराइव autacoids और पेप्टाइड टाइप autacoids होते हैं। तो इनका फर्स्ट क्वेश्चन तो इसी पे बनता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे आता है कौन सा है जो अमीन है, तो इनको अच्छे से ये जो है ना, ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में आता है। प्लाज्मा काइनिन के बारे में कौन सा प्लाज्मा काइनिन है, पेप्टाइड टाइप है, ऑटोकॉइड कौन सा है, लिपिड वाला कौन सा है। तो ये जो है ये तीन टाइप ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से याद करना कि तो पहला है अमीन ऑटोकॉइड। अमीन ऑटोकॉइड में कौन से आते हैं, हिस्टामिन और सीरोटोनिन। सीरोटोनिन को फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन भी बोलते हैं, ठीक है। तो अमीन में कौन सा है, हिस्टामिन और सीरोटोनिन। नेक्स्ट है lipid derive autacoids. Lipid derive autacoids में prostaglandins, leukotrienes, platelet activating activating factors. तो ये क्या है, लिपिड डिराइव autacoids में कौन कौन से हैं, प्रोस्टाग्लैंडिन्स, ल्यूकोट्राइन्स और प्लेटलेट एक्टिवेटिंग फैक्टर। नेक्स्ट है peptide type autacoids. Peptide type autacoids में आते हैं प्लाज्मा काइनिन है एक, तो एक एंजियोटेंसिन है। प्लाज्मा काइनिन में ब्रेडिकाइनिन और कैलिडिन आता है, और एक होता है ये एंजियोटेंसिन। ये होते हैं पेप्टाइड टाइप autacoids। नेक्स्ट अब इसमें हम हिस्टामिन के बारे में देखते हैं। हिस्टामिन क्या है, हिस्टामिन जो है ये प्रेजेंट होता है, histamine is present mostly within storage granules of mast cell. तो हिस्टामिन जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कहाँ प्रेजेंट होता है, मास्ट सेल में प्रेजेंट होता है। ये क्वेश्चन आता है हिस्टामिन कहाँ होता है, मास्ट सेल में प्रेजेंट होता है with negatively charge charge heparin, ठीक है। जो हिपेरिन होता है उस पर नेगेटिव चार्ज होता है और हिस्टामिन पे पॉजिटिव चार्ज होता है। तो ये हिस्टामिन मास्ट सेल में प्रेजेंट होता है विद नेगेटिवली चार्ज हिपेरिन। और जो हिस्टामिन होता है, ये हिस्टामिन कैसे बनता है, ये जो हिस्टिडीन अमाइनो एसिड होता है इसके डिकार्बोक्सिलेशन से बनता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो ये हिस्टामिन है ये कौन से अमीनो एसिड से बनता है, तो हिस्टिडीन अमीनो एसिड से बनता है। और कैसे डीकार्बोक्सिलेशन प्रोसेस होती है उसके थ्रू हिस्टामिन बनता है। ये हिस्टामिन का स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो हिस्टामिन क्या होता है, बीटा इमिडाजोलाइल इथाइल अमीन, ये इसमें इथाइल अमीन हो गया, C S two C S two N S two, ठीक है, ये इथाइल अमीन हो गया। और ये इमिडाजोलाइल रिंग है, ठीक है, बीटा इमिडाजोलाइल इथाइल अमीन होता है हिस्टामिन। और इसके एक्शंस क्या होते हैं, जो हिस्टामिन होता है ये कौन से रिसेप्टर पे एक्ट करता है, ये G G protein couple receptors होते हैं, ठीक है, उनके थ्रू एक्ट करता है। तो इसमें H one H two H three होते हैं ये। तो हिस्टामिन क्या करता है, ये ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन करा देता है, मतलब ब्रोंकाई को कॉन्स्ट्रिक्ट कराता है हिस्टामिन। नेक्स्ट क्या करता है, Increase gastric HCl secretion, hydrochloric acid होता है उसका सिक्रेशन को बढ़ा देता है, इसलिए हम जो, इसलिए हम क्या इसको स्टॉप करने के लिए जो एच टू एंटागनिस्ट होती हैं रेंटिडिन वगैरह वो हम देते हैं अल्सर में इसके सिक्रेशन को स्टॉप करने के लिए, ठीक है, क्योंकि इसमें जो ये रिसेप्टर्स होते हैं हिस्टामिन के, ये क्या करते हैं इंक्रीज गैस्ट्रिक एचसीएल के सिक्रेशन को बढ़ा देते हैं। नेक्स्ट है C N S action absent है, हिस्टामिन is positively charge, ठीक है, तो इसलिए C N S action absent होता है क्योंकि ये चार्ज्ड फॉर्म होगी ना, तो इसलिए पॉजिटिवली चार्ज होता है। नेक्स्ट है, अब इसमें एक तो फर्स्ट जनरेशन होते हैं, एक सेकंड जनरेशन होते हैं। एक तो first generation H one antagonist पढ़ेंगे हम, मतलब एंटी हिस्टामिनिक्स फर्स्ट जनरेशन, और एक होता है सेकंड जनरेशन एंटी हिस्टामिनिक्स। तो जो फर्स्ट जनरेशन है तो इनकी जैसे सिडेटिव्स होते हैं ये, ठीक है, और एक इनके एंटीकोलिनर्जिक्स, इनके साइड इफेक्ट्स आते हैं फर्स्ट जनरेशन के, लेकिन सेकंड जनरेशन में ये सब नहीं होता। सेकंड जनरेशन वाले सिडेटिव नहीं होते और इनके एंटी हिस्टामिनिक जो साइड इफेक्ट है वो नहीं होते। तो इसमें फर्स्ट जनरेशन में है ये सबसे पहले अमीनो अल्काइल ईथर डेरिवेटिव, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में आया है कि या तो ऐसे आ जाएगा डाइफिनहाइड्रामिन इज़, ये ऑप्शन दिए रहेंगे, या फिर ऐसे आ जाएगा amino alkyl ether derivative is, तो इनमें से फिर ऑप्शन हो जाएंगे। तो ये एक जो क्लासिफिकेशन है एंटी हिस्टामिनिक्स का, ये जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें है पहला है अमीनो एल्काइल ईथर डेरिवेटिव, उसमें आता है डाइफिनहाइड्रामिन, डोक्साइलामिन, क्लीमेस्टिन, ठीक है, ये क्या है अमीनो एल्काइल ईथर डेरिवेटिव होते हैं। डाइफिनहाइड्रामिन ये याद रखना है, डाइफिनहाइड्रामिन क्या है अमीनो एल्काइल ईथर डेरिवेटिव, और डोक्साइलामिन होता है और क्लीमेस्टिन। तो ये डाइफिनहाइड्रामिन का मैंने स्ट्रक्चर बनाया है ताकि थोड़ा सा ये याद रह सके कि ये अमीनो अल्काइल ईथर डेरिवेटिव है, ठीक है, ये इसमें अमीनो ग्रुप हो गया, अमीनो एल्काइल ये इसमें ये ईथर हो गया, ठीक है, अमीनो एल्काइल ईथर डेरिवेटिव होता है ये। ये है डाइफिनहाइड्रामिन का स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट हमने वो देख लिया अमीनो अल्काइल ईथर डेरिवेटिव। अब है ethylene diamine derivatives. Ethylene diamine derivatives में कौन से हैं, मीपायरामीन और ट्राईपेलिनामीन होते हैं। ये है इथाइलिन डाइअमीन डेरिवेटिव्स में मीपायरामीन, मीपायरामीन को पायरिलामीन भी बोलते हैं, ठीक है, मीपायरामीन या पायरिलामीन और ट्राईपेलिनामीन, ये है इथाइलिन डाइअमीन डेरिवेटिव। ये मीपायरामीन का स्ट्रक्चर बनाया है, तो ये है इथाइलिन डाइअमीन डेरिवेटिव, ठीक है, तो ये हो गया इथाइलिन, ठीक है, और दो अमीन है ना इसमें, इथाइलिन डाई अमीन डेरिवेटिव है, तो ये इसका ये है कि ये क्या है इथाइलिन डाई अमीन डेरिवेटिव्स होते हैं।
इसके जो भी होंगे मतलब उनमें ये वाला स्ट्रक्चर जरूर प्रेजेंट होगा, इथाइलिन डायमीन डेरिवेटिव, ठीक है। तो ये होता है मी पायरामिन, ये इसका स्ट्रक्चर है मी पायरामिन का। नेक्स्ट है propyl amino derivatives. Propyl amino derivatives में फेनाइरामिन और क्लोरफिनाइरामिन। प्रोपाइल अमीनो डेरिवेटिव्स में फिनाइरामिन, क्लोरफिनाइरामिन, यह प्रोपाइल अमीनो डेरिवेटिव्स, फिनाइरामिन और क्लोरफिनाइरामिन। ये फिनाइरामिन का स्ट्रक्चर है, तो इसमें है ये प्रोपाइल अमीनो डेरिवेटिव्स, ठीक है। ये प्रोपाइल चेन हो गई, ये तीन कार्बन को प्रोपाइल बोल देते हैं ना, तो प्रोपाइल अमीनो डेरिवेटिव्स में कौन से आ गए, फिनाइरामिन। ये फिनाइरामिन का स्ट्रक्चर है और क्लोरफिनाइरामिन, यहाँ पे अगर क्लोरीन एटम लग जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, क्लोरफिनाइरामिन हो जाएगा। नेक्स्ट है फिनोथायाजिन डेरिवेटिव। अब फिनोथायाजिन तो ये रिंग होती है ना, ये एक बेंजीन रिंग, इधर बेंजीन रिंग और ये बीच में ये इसमें नाइट्रोजन और सल्फर होता है, ये क्या होती है, ये फिनोथायाजिन रिंग होती है, ठीक है। जो हम एंटीसाइकोटिक्स पढ़ते हैं उनमें भी जो क्लोरप्रोमाजिन है उसमें भी ये क्या फिनोथायाजिन रिंग प्रेजेंट होती है ना, एंटीसाइकोटिक्स ड्रग्स होती है उनमें ये, तो इसमें भी ये क्या है फिनोथायाजिन डेरिवेटिव, प्रोमिथाजिन और ट्राइमी, ट्राइमीप्राजिन। तो ये प्रोमिथाजिन का स्ट्रक्चर है, इसमें ये फिनोथायाजिन रिंग है और ऊपर ये साइड चेन है, C S two, C S, C S three and C S three, C S three, ठीक है। ये हो गया प्रोमिथाजिन का स्ट्रक्चर। तो प्रोमिथाजिन में कौन सी रिंग है, फिनोथायाजिन रिंग है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। जो एंटीहिस्टामिन्स का जो ये इस टाइप से जो क्लासिफिकेशन है ना कि अमीनो अल्काइल ईथर डेरिवेटिव या ethylene diamine derivatives, propyl amino derivatives, phenothiazine derivatives, piperazine derivatives, तो इनको इनके एग्जाम्पल्स तो अच्छे से याद करने हैं, पेपर में काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट है पाइपराजीन डेरिवेटिव। पाइपराजीन डेरिवेटिव में आएंगे cyclizine, hydroxyzine, chlorcyclizine, meclizine, buclizine, cinnarizine, ये सब किस में आते हैं, पाइपराजीन डेरिवेटिव्स होते हैं। पाइपराजीन रिंग क्या होती है, जैसे ये रिंग होती है पाइपराजीन, ठीक है, इसमें दो नाइट्रोजन होते हैं, ये, ये क्या होती है, ये वाली रिंग, ये पाइपराजीन रिंग होती है, ठीक है। तो ये मैंने बनाया है, साइक्लिजीन का स्ट्रक्चर बनाया है, ठीक है। तो ये इसमें पाइपराजीन डेरिवेटिव्स होते हैं, इन सब में क्या पाइपराजीन रिंग प्रेजेंट होती है और ये पाइपराजीन रिंग होती है। ये है किसका, साइक्लिजीन का स्ट्रक्चर है। तो पाइपराजीन डेरिवेटिव में आ गया cyclizine, hydroxyzine, chlorcyclizine, meclizine, buclizine, cinnarizine. Next है, अब इनके यूज़ देखते हैं हम। जो ये एच वन एंटी हिस्टामिन्स हैं, ये मॉर्निंग सिकनेस में, जो प्रेगनेंसी में वॉमिटिंग होती है उसमें, उसमें ये मॉर्निंग सिकनेस बोलते हैं उसको, उसमें यूज़ होते हैं। डॉक्साइलामीन जैसे है ये यूज़ होता है। और ये मोशन सिकनेस में जैसे जो लोग सफ़र करते हैं ना, जैसे उसमें जैसे किसी को वॉमिटिंग होती है तो इसमें ये हाइड्रो ये हायोसिन और डाइसाइक्लोमिन इसमें मोशन सिकनेस में यूज़ करते हैं। एक्यूट एलर्जिक रिएक्शन में इनको यूज़ करते हैं, एलर्जी रिएक्शंस में और कॉमन कोल्ड में इनको यूज़ करते हैं। एंटी वर्टिगो जैसे सिनेरिजिन होती है या एंटी वर्टिगो होती है, एक्यूट मसल डिस्टोनिया, इन सब में इसको यूज़ करते हैं एच वन एंटी हिस्टामिनिक्स को। साइड इफेक्ट क्या है इनके? इनके जो एंटीकोलिनर्जिक्स साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे एंटीकोलिनर्जिक्स में क्या होता है, कॉन्स्टिपेशन होती है, यूरिन रिटेंशन होती है, ड्राई माउथ मतलब सिक्रेशन सारे रिड्यूस होते हैं ना एंटीकोलिनर्जिक्स में। अब आपने कोलिनर्जिक्स और एंटीकोलिनर्जिक्स का तो आपको याद होगा, कोलिनर्जिक्स में क्या होता है, कोलिनर्जिक्स में सारे सिक्रेशंस इंक्रीज होते हैं, लैक्रिमेशन होगा, उसमें सलाइवेशन होगा, ठीक है, यूरिनेशन होगा, डायरिया होगा, मतलब सब कुछ इंक्रीज कराना होता है उसमें। और एंटीकोलिनर्जिक का उस अपोजिट होएगा, सिक्रेशंस कम हो जाएंगे तो उसमें ड्राई माउथ हो जाएगा, यूरिनरी रिटेंशन हो जाएगा, कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा, ये सब क्या एंटीकोलिनर्जिक साइड इफेक्ट आते हैं इनसे, एच वन एंटी हिस्टामिनिक्स से। ऑल्टर साइकोमोटर परफॉर्मेंस, ठीक है, इसे ये सिडेटिव होते हैं तो बन जो अगर ये जो भी ड्रग लेते हैं anti H one anti histaminics तो ये सिडेटिव होते हैं, तो उससे क्या होगा, नींद ही नींद आएगी ज़्यादा, तो इसलिए इसका कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या होता है, ड्राइविंग एंड मशीनरी ऑपरेशंस, ठीक है, जो ये ड्रग लेते हैं उनको मतलब ड्राइव नहीं करना चाहिए क्योंकि सिडेटिव होते हैं। और टेराटोजेनिक होते हैं कौन से, साइक्लिजिन और मिक्लिजिन क्या होते हैं, टेराटोजेनिक्स होते हैं, जो फिर जो कि टेराटोजेनिक ड्रग क्या होते हैं, प्रेगनेंसी में जो फीटस को अफेक्ट करती है, ठीक है, तो इस साइक्लिजिन और meclizine. Next second generation H one antihistaminics, second अभी हमने फर्स्ट जनरेशन पढ़ी थी, अब ये है second generation H one antagonist या एंटी हिस्टामिनिक्स। तो सेकंड जनरेशन में कौन कौन सी है, ये लोराटेडिन होती है, एजिलास्टिन, मिजोलास्टिन, सिट्रिजिन, टर्फिनाडिन, फिक्सोफिनाडिन, और ये लोराटेडिन का मेटाबोलाइट होता है डिसलोराटेडिन। ये सब क्या होता है, सेकंड जनरेशन होती है। तो जो सेकंड जनरेशन होती है वो lack of sedative and anticholinergic property, ठीक है, वो सिडेटिव नहीं होती और ना ही उनकी एंटीकोलिनर्जिक प्रॉपर्टी होती है। Do not alter psychomotor performance, ठीक है, तो इसलिए ये भी नहीं होता क्योंकि वो सिडेटिव नहीं होती, इसलिए साइकोमोटर परफॉर्मेंस को भी ये ऑल्टर नहीं करती। नेक्स्ट है इसमें, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इबेस्टिन, एस्टिमिजोल और टर्फिनाडिन, इनसे क्या होता है, ये कार्डियोटॉक्सिसिटी कोज करती है। कौन कौन सी ड्रग है, इबेस्टिन, एस्टिमिजोल और टर्फिनाडिन। इसको हम याद कर सकते हैं टी ए ई टी से, टी ई ए टी से इनको हम याद कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट है कि जो ये है टर्फिनाडिन और एस इबेस्टिन, एस्टिमिजोल, ये क्या होते हैं, कार्डियोटॉक्सिसिटी कोज करती है। और जो फिक्सोफिनाडिन है ना, वो कार्डियोटॉक्सिसिटी शो नहीं करती। तो एक इसकी इनकी ड्रग इंटरेक्शन है क्या, risk of cardiotoxicity is more if co administer with C Y P four fifty inhibitor cimetidine, erythromycin, ketoconazole. तो ये जो होते हैं ये एंजाइम इनहिबिटर्स होते हैं, इनके साथ अगर इन ड्रग को देते हैं तो कार्डियोटॉक्सिसिटी का रिस्क ज़्यादा होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट इंटरेक्शन है, तो इसे याद रखना है, ठीक है। अगर एंजाइम इनहिबिटर्स के साथ इन ड्रग्स को देंगे, ये कार्डियोटॉक्सिसिटी शो करती है कोज करती है। अगर एंजाइम इनहिबिटर्स के साथ देंगे तो इसका रिस्क ज़्यादा होता है कार्डियोटॉक्सिसिटी का, ठीक है। इबेस्टिन, एस्टीमिजोल और टर्फिनाडिन, इसमें तीन ड्रग आती है, याद रखना, टी ई ए से इसको याद रख सकते हैं हम। अब ये थे एच वन एंटागनिस्ट पढ़ लिए, और एच टू एंटागनिस्ट कौन से होते हैं? एच टू वाले तो सिमेटिडिन, रेनिटिडिन, फेमोटिडिन, निजाटिडिन, ये सब क्या होते हैं? एच टू एंटागनिस्ट। तो एच टू एंटागनिस्ट में कौन कौन से हैं? सिमेटिडिन, रेनिटिडिन, फेमोटिडिन, निजाटिडिन। इनको हम जो ये वो एंटी अल्सर्स पढ़ेंगे ना, उनमें इन, इन ड्रग्स को उनमें पढ़ेंगे एंटी, एंटी अल्सर, एंटी अल्सर्स में। नेक्स्ट है H three antagonist. H three antagonist के बस ये दो नाम याद करने हैं, थायोपिरामाइड और ब्यूरीमेमाइड, ठीक है। ये होते हैं एच थ्री एंटागनिस्ट, थायोपिरामाइड और ब्यूरीमेमाइड। तो इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.